किसी भी चीज के साथ आप एक वक्त से जादा रहते हैं तो उसके साथ आपको अटेश्मेंट हो ही जाती है फिर अगर बात की जाए सक्सेस्फुल रणिंग एक साल के शो ये रिष्टे हैं प्यार के की तो शहीर शेक रहा शर्मा स्टारर ये शो हमेशा लोगों के दिल के बे अपने इस शो को अलविदा कहपाना बहुत ही जादा मुश्किल भरा रहा तो दूसरी तरफ रूपर पटे जिन्हें आप अभीर की मा का रोल प्ले करते देखते हैं शो में मिनाक्ची राजवंश का किरदार निभाते देखते हैं उनके लिए भी ये फाइनल गुडबाई काफी जादा मुश्किल भरा रहा एक इंटरव्यू में जब शही शेक से पूछा गया कि आप अब इस शो के रैप अप होने पर क्या कहना चाहेंगे कैसा फील कर रहे हैं तो यहाँ पर शही शेक ने बताया कि मैं अपने रोल को प्ले करना बहुत जादा मिस्स करूँगा जैसा कि कहते हैं कि सब अच्छे चीज़ों का खत्म होना एक दिल लिखा होता है लेकिन फिर भी जिस तरीके से ये emotional roller coaster ride हमारे जिंदगी में attached रही है और जो मेरा on screen character रहा है अभी मैं definitely उसे play करना मिस्स करने वाला हूँ मैं अपनी team के साथ hangout करना बहुत मिस्स करूँगा ये cast पूरी cast मेरी एक family के जैसी बन गई थी और मैं असल में इन सब के बेहत करीब आ गया हूँ and I wish each of one them is the best and I am thankful to star plus Rajan Shahi sir especially our audience जिन्होंने हमें इतना सारा प्यार दिया मैं हमेशा ये खुबसुरत यादें अपने जहन में रखूँगा दूसी तरफ जब मिनाक्षी से ये पूछा गया कि आप इस show के खत्म होने पर कैसा feel कर रही है तो उन्होंने भी भारी मन से कहा ये शो बाके के शोस की तरह ही मेरे दिल के बेहर करीब है ये रिष्टे हैं प्यार के मेरे दिल में एक खास जगा रखता है मैं बहुत आभारी हूँ star plus और producer Rajan Shahi sir की जिन्होंने मुझे ये मौका दिया मिनाक्षी राजवन्स का रोल प्ले करने के लिए मैं अपने कोल स्टार्ट का भी तहे दिल से शुक्रियादा करना चाहूंगी और अपनी ओडियन्स का भी जिन्होंने हमारे इस चांदार जर्णी में हमारा साथ दिया और हमें भरपूर प्यार और सपोर्ट दिया उनके बिना ये कुछ भी possible नहीं हो पाता आज का दिन मेरे लिए बहुत इमोशनल है क्योंकि यहां से हमारी जर्णी और हमारी लाइफ की नई शुरुवात होगी लेकिन इस रोल को प्ले करना मेरे लिए गर्व की बात है और जो भी कोई मेरे साथ कैमरे पर होते हैं या कैमरे के पीछे होते हैं विवर्स हमारे उन सब का तहिद दिल से शुक्रिया बहुत बहुत शुक्रिया वहलब इतनी जादा सेंटी बातें जब मिनाक्षी और अबीर ने कहडाली हैं जाते-जाते तो इसे सुनने के बाद यकीनन हमारे फ्रेंस का भी दिल भराएगा लेकिन हम तो बस इसी इंतिजार में बैटे रहेंगे कि कब हमें ये गुड न्यूस सुनने के लिए मिले कि सीजन टू मिष्टी अबीर के जोड़ी के साथ एक बाद फिर से पूरे टीम के साथ कमबैक कर रहा है